Hello and welcome to the IAS Akademia. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 27 मार्च का प्रीलिम्स स्पेसिफिक करंट अफेयर। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी पहली न्यूज़ आईएमएफ बेल आउट को लेकर है। अब ये न्यूज़ में क्यों है? दरअसल इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ ने श्रीलंका के लिए 3 बिलियन बेल आउट प्लान को कंफर्म कर दिया है और साथ ही साथ पाकिस्तान के साथ भी 1.1 बिलियन बेल आउट का जो प्लान है उस पर नेगोशिएशन चल रहा है। जैसे कि जो 6.5 बिलियन का जो बेल आउट देना था पाकिस्तान को 2019 में ये फाइनलाइज हुआ था, तो उसी की एक ये किस्त है 1.1 बिलियन बेल आउट प्लान की। बट अभी भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन डिस्कस होना बाकी है, क्योंकि पाकिस्तान को कुछ स्ट्रक्चरल रिफॉर्म का बोला जा रहा है, बट पाकिस्तान उसके लिए रेडी नहीं है। बट श्रीलंका को 3 बिलियन बेल आउट का जो प्लान है उसको कंफर्म कर दिया गया है। जैसा कि आपको पता है श्रीलंका जो है वो इकोनॉमिक क्राइसिस फेस कर रहा है, क्योंकि अगर ये जो बेल आउट श्रीलंका को नहीं दिया गया तो वो डिफॉल्ट कर सकता है, क्योंकि उसका जो शॉर्ट टर्म जो डेट है उसको भी इमीडिएटली उसको पे करने हैं और उसको कुछ पैसे की जरूरत है ताकि वो ऑयल इंपोर्ट कर सके, फूड इंपोर्ट कर सके। तो चूंकि उनकी खुद की जो करेंसी है वो काफ़ी डीवैल्यू हो चुकी है और उनका जो रिजर्व है वो पूरा तरीके से ख़त्म हो चुका है, तो श्रीलंका के लिए फिलहाल जो आईएमएफ का जो बेल आउट प्लान है वो बहुत ज़्यादा जरूरी हो गया है। इसी की वजह से वहाँ पर पॉलिटिकल क्राइसिस देखने को मिला था। बट यहाँ पर UPSC आपसे आईएमएफ के बेल आउट प्लान के बारे में पूछ सकता है, क्योंकि आईएमएफ की गवर्निंग बॉडी के बारे में UPSC पूछ चुका है। अब चूंकि आईएमएफ बेल आउट जो है वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, तो वो पूछ सकता है कि कैसे बेल आउट किसी कंट्री को दिया जाता है। तो इसमें क्या होता है कि आईएमएफ बेसिकली जब भी किसी को बेल आउट करती है, पैसे देती है, तो वो स्पेशल ड्राइंग राइट्स एसडीआर के फॉर्म में देती है। अभी एसडीआर कोई करेंसी नहीं होती है, एसडीआर बेसिकली 5 करेंसी को रिप्रेजेंट करता है, जिसमें यूएस डॉलर होता है, यूरो होता है, चाइनीज युआन होता है, जापानी येन होता है और ब्रिटिश पाउंड होता है। तो ये हमें याद रखना होगा कि एसडीआर में 5 करेंसी को शामिल किया जाता है, US dollar, euro, Chinese yuan, Japanese yen और ब्रिटिश पाउंड। और ये पैसे देने के लिए आईएमएफ के कई सारे टूल्स होते हैं, जैसे कि extended credit facility, flexible credit line, stand by agreement. तो इसके अलावा और भी कई सारे टूल्स होते हैं जिनके जरिए आईएमएफ जो है वो ऐसी कंट्री को बेल आउट करती है जो कंट्री फाइनेंशियल क्राइसिस पे कर रही हो, जो अपने शॉर्ट टर्म के जो डेट है वो फुलफिल नहीं कर पा रही हो, या जिसका फॉरेक्स रिजर्व बिल्कुल खत्म हो चुका हो और उसके लिए इंपोर्ट के परचेस करना मुश्किल हो रहा है, तो ऐसी कंट्रीज को आईएमएफ मदद करती है। पर आईएमएफ जब भी मदद करती है वो कुछ ना कुछ कंडीशन इंपोज करती है। इसे पॉलिसी कंडीशनलिटी भी बोला जाता है, क्योंकि जब भी आईएमएफ आपको बेल आउट देती है, जैसे इंडिया ने भी बेल आउट लिया था तो इंडिया को भी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म का बोला गया था, तब हमने हमारी economy को ओपन किया था, जिसे हम एलपीजी एरा बोलते हैं। सेम केस किसी भी कंट्रीज में अगर कोई आईएमएफ बेल आउट देता है तो आईएमएफ उसको बोलता है कि आपको स्ट्रक्चरल रिफॉर्म लाने होंगे। स्ट्रक्चरल रिफॉर्म क्या होता है? जैसे कि आपको टैक्स बढ़ाना होगा, आपको अपनी करेंसी को डीवैल्यू करना होगा, आपको जो पॉपुलिस्ट मेजर है उसको कम करना होगा। तो वहाँ पे जो रह रहे जो लोग होते हैं उन्हें भले थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है, बट लॉन्ग टर्म में किसी भी economy को सस्टेन करने के लिए जो गवर्नमेंट का जो खर्चा होता है उसे कम करना चाहिए और अपने रिसोर्सेज को और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना चाहिए। तो इस टाइप की जो कंडीशंस होती हैं वो आईएमएफ उन कंट्रीज को पहले इंपोज कर देती है कि आपको लोन देने से पहले ये कंडीशन फॉलो करना होगा। अब क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि जो आईएमएफ का बेल आउट प्लान देता है वो कौन पास करता है? तो जो आईएमएफ की जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड होती है वो इस पूरे आईएमएफ के बेल आउट प्लान को पूरी तरीके से प्लान करती है, नेगोशिएट करती है और फाइनल करती है।
अब चूंकि आईएमएफ इतना ज़्यादा न्यूज़ में है तो हमें इसकी गवर्निंग बॉडी के बारे में भी थोड़ा पता होना चाहिए, क्योंकि UPSC ने पहले भी इसकी गवर्निंग बॉडी के बारे में पूछा था। तो पहले आईएमएफ के बारे में जान लेते हैं। तो आईएमएफ 1945 में बनी थी, जो ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुई थी उसका ये रिजल्ट था, तो इसे ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन भी बोला जाता है। आईएमएफ का ऑब्जेक्टिव क्या बनता कि जो इंटरनेशनल economy है उसे कोऑर्डिनेट करना, और जो कंट्री वाइज जो उनकी करेंसी होती है तो क्या करते हैं कि अपना एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए जो कंट्री होती है वो अपने करेंसी को डिवैल्यू कर लेती है, तो इससे जो इंटरनेशनल मार्केट है वो फ्लोरिश नहीं हो पाता है। तो ये जो कंपटीशन है इसको प्रिवेंट करना। आईएमएफ को लेंडर ऑफ लास्ट रिसोर्ट भी माना जाता है गवर्नमेंट के लिए। जब भी कोई कंट्री क्राइसिस फेस करती है, करेंसी क्राइसिस फेस करती है, तो आईएमएफ से वो बेल आउट प्लान लेती है। आईएमएफ को कौन लीड करता है? मैनेजिंग डायरेक्टर, जिसका टर्म पाँच साल का होता है और ये एग्जीक्यूटिव बोर्ड के द्वारा चुना जाता है, इलेक्ट किया जाता है। अब इसकी गवर्निंग स्ट्रक्चर में पहले बोर्ड ऑफ गवर्नर्स होते हैं, फिर मिनिस्टर कमेटी होती है और एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड होती है। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में हर कंट्री का एक गवर्नर होता है जो रिस्पेक्टिव कंट्रीज अपॉइंट करती है, और जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड होती है वो उसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट करती है। अब ये जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है इनको एडवाइस कौन करता है? इसको international monetary and financial committee जो होती है वो एडवाइस करती है। UPSC ने इसी international monetary and financial committee के बारे में क्वेश्चन पूछा था। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? जो ग्लोबल मॉनेटरी और फाइनेंशियल सिस्टम है उसको लेकर बोर्ड ऑफ गवर्नर को एडवाइस करना, और जो भी आईएमएफ के जो इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट होते हैं उनको अमेंडमेंट की जरूरत है या नहीं है उस पर ये डिस्कशन करके बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को ये रिकमेंडेशन देते हैं। ये जो बोर्ड ऑफ गवर्नर की हर साल एक एनुअल मीटिंग होती है। इसके अलावा एक जो डेवलपमेंट कमेटी होती है वो जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज के डेवलपमेंट को लेकर जो स्टेप लेने होते हैं वो सजेस्ट करती है, और ये जितने भी डिसीजन लिए जाते हैं इनको एग्जीक्यूट करने का जो जिम्मा होता है वो एग्जीक्यूटिव बोर्ड के पास में होता है। ये 24 मेंबर का बोर्ड होता है जो जनरली जो आईएमएफ का जो फंड होता है वो मैनेज करते हैं, बेल आउट प्लान डिस्कस करते हैं। वैसे तो इनके सारे डिसीजन कंसेंसस से ले जाते हैं, बट कुछ कुछ डिसीजन में वोट भी, वोटिंग भी होती है। यहाँ पर मेजोरिटी 75 टू 80% होना चाहिए, तब जाके कोई डिसीजन पास किया जाता है। तो UPSC आपसे आईएमएफ के बारे में इस साल पूछ सकती है, तो हमें आईएमएफ का ऑब्जेक्टिव पता होना चाहिए, आईएमएफ की history पता होना चाहिए, और आईएमएफ का जो स्ट्रक्चर है, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर वो वो पूछ सकते हैं, या फिर जो आईएमएफ का बेल आउट है जो लगातार न्यूज में है उसके ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो वो हमें पता होना चाहिए। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज बायो ट्रांसफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। अभी बायो ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है? दरअसल ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से जो हमारा जो प्लास्टिक वेस्ट होता है, जो प्लास्टिक होता है, उसे माइक्रोब्स की सहायता से बायोडिग्रेड कर दिया जाएगा। अभी प्लास्टिक के साथ समस्या क्या है? ये बहुत ज़्यादा पोल्यूशन कॉज करता है। क्यों? क्योंकि ये बायोडिग्रेड हो नहीं सकता है। तो होता क्या है कि जो हमारे जो जानवर होते हैं वो इसे कंज्यूम कर लेते हैं, फिर ये मरीन में पॉल्यूशन फैलाता है, जिसकी वजह से मछलियाँ होती हैं, जो मरीन रिसोर्स होते हैं वो उनको नुकसान पहुंचता है। उसके बाद में जो माइक्रोप्लास्टिक के रूप में चेंज हो जाते हैं तो इंसानों के हेल्थ को भी ये नुकसान पहुंचाता है। तो इसी वजह से जो बायो ट्रांसफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है इसकी मदद से ऐसी प्लास्टिक बनाई जाएगी जो बायोडिग्रेडेबल हो। अब ये न्यूज में इसलिए क्योंकि यूके की एक स्टार्टअप है, उसने क्लेम ये किया है कि उसने ऐसी टेक्नोलॉजी बना ली है जिससे अब ऐसे प्लास्टिक बनाए जाएंगे जो बायोडिग्रेडेबल होंगे। कंपनी ने इसी प्रोसेस को बायो ट्रांसफॉर्मेशन कहा है।
इसका मेन मकसद ये है कि जो प्लास्टिक का जो पोल्यूशन है उसे कम करना और प्लास्टिक को environment से फेज आउट करना, ताकि वो ज़्यादा हमारे मरीन पोल्यूशन, हमारे मरीन environment को, हमारे ह्यूमन हेल्थ को ज़्यादा नुकसान ना पहुंचा सके। इसकी जरूरत क्यों है टेक्नोलॉजी की? जैसा कि आपको पता है कि India 3.5 billion KGs of plastic waste हर साल जनरेट करता है और हमारा जो पर कैपिटा प्लास्टिक वेस्ट है वो डबल हो चुका है लगभग फाइव ईयर्स में और ये बढ़ता ही जाएगा। और जो वन थर्ड है वो पैकेजिंग वेस्ट से आता है। हालांकि जो पैकेजिंग कंपनीज है उन पर भी बोला गया है कि आप अपने जो प्लास्टिक कंजम्पशन है उसको कम कीजिए। इनका जो प्लास्टिक पैकेजिंग होता है ये ऑफन वर्ल्ड के फ्रेश वाटर जैसे कि नदियों में जाके बह जाता है या फिर हमारे मरीन इकोसिस्टम को पोल्यूट करता है। अगर एप्लीकेशन देखें तो प्लास्टिक का सबसे ज़्यादा यूज फूड पैकेजिंग और हेल्थ केयर इंडस्ट्री में ज़्यादा होता है, तो इन्हीं दोनों को सबसे ज़्यादा कम करने की आवश्यकता है। तो बायो ट्रांसफॉर्मेशन तो पता चल गया कि बायो ट्रांसफॉर्मेशन मतलब ऐसी प्लास्टिक बनाना जो जो नेचुरली बायोडिग्रेड हो सके with the help of microbes. इससे कोई माइक्रोप्लास्टिक भी बाद में नहीं बचेगा। अब इसका प्रोसेस क्या होगा, तो इस टेक्नोलॉजी में जो प्लास्टिक होगा उसे प्री प्रोग्राम टाइमिंग के लिए बनाया जाएगा। मतलब सपोज करो कि एक साल के लिए प्लास्टिक है, आप उसको अच्छे से यूज कर पाओगे, बट धीरे धीरे जैसे जैसे आप उसको यूज करोगे, बाहर निकालोगे, एक्सटर्नल environment में उसे एक्सपोज करोगे, तो उससे होगा क्या, वो धीरे धीरे जो बायो ट्रांसफॉर्म करता रहेगा खुद को और डिस्ट्रक्ट करेगा और बाद में क्या बचेगा, बायो अवेलेबल वैक्स। तो ये जो वैक्स होगा बायो अवेलेबल, ये अपने आप ही जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो उसको फीड कर लेंगे, क्योंकि आप उसको फेंक दोगे तो वो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो उसको फीड कर लेंगे। तो ये जो पूरा वेस्ट होगा ये वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा, सीओ टू में कन्वर्ट हो जाएगा और बायोमास में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से जो प्लास्टिक होगा वो अपने आप ही पूरी तरीके से बायोडिग्रेड हो जाएगा और कोई प्रकार का पोल्यूशन बाद में नहीं देखने को मिलेगा। तो ये बायो ट्रांसफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, क्लाइमेट चेंज से फाइट करने में बहुत ज़्यादा हमें हेल्प मिलेगी, हमारे पोल्यूशन को फाइट करने में हेल्प मिलेगी। तो इस वजह से UPSC इस पर क्वेश्चन पूछ सकती है कि आपको पूछा जाएगा कि बायो ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज़ वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को लेकर है। आपको पता ही होगा रिसेंटली कई हमारे देश के कई हिस्सों में स्नोफॉल देखने को मिला, हेल्स देखने को मिला, रेन्स देखने को मिला। जनरली जो हमारे देश में जो रेनफॉल होती है वो मोस्टली मानसूनल होती है, कि मानसून पीरियड के दौरान ही जब ज़्यादातर रेनफॉल हमें देखने को मिलती है। बट जब हमें विंटर या विंटर के बाद में जब रेनफॉल देखने को मिलती है तो उसका मोस्टली जो कारण होता है वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस होता है। तो अभी जो कहीं हेल स्टॉर्म देखने को मिला है, कहीं जगह ओले भी गिरे हैं जो जिससे क्रॉप्स को नुकसान पहुंचा है, तो जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने इसके तीन कारण दिए हैं। पहला कारण ये है कि जो रेनफॉल और स्टॉर्म्स आए थे वो बेसिकली मल्टीपल वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण हुए थे। अब सेकंड उन्होंने ये बताया कि जो अरेबियन सी है उसमें वार्मिंग बढ़ रही है, तो इसकी वजह से जो अरेबियन सी के जो स्टॉर्म एक्टिविटी है वो इंटेंस हो रही है, इस वजह से हमें रेन देखने को ज़्यादा मिल रही है। इसके अलावा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने भी ये बताया है कि एक strong sub tropical westerly jet stream है, वो भी इंडियन एटमॉस्फेयर को काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट कर रहा है। तो ये तीन कारण बेसिकली बताए गए हैं जो रिसेंटली जो हमें हेल स्टॉर्म और जो रेंज देखी जा रही है। तो यहाँ पर UPSC आपसे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के बारे में पूछ सकती है। तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या होता है, ये एक टाइप का एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल स्टॉर्म होता है। अब एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल स्टॉर्म क्यों? क्योंकि ये ओरिजिनेट होता है कैस्पियन सी और मेडिटेरेनियन सी में, और ये दोनों ट्रॉपिकल के ऊपरी भाग में आते हैं, इसी वजह से इन्हें एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल स्टॉर्म बोला जाता है। स्टॉर्म का मतलब होता है लो प्रेशर एरिया।
एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल मतलब आउटसाइड द ट्रॉपिक्स, तो इसी वजह से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल स्टॉर्म बोला जाता है। वेस्टर्न इसलिए बोला जाता है कि ये कैस्पियन सी और मेडिटेरेनियन सी से ईस्टवर्ड ट्रेवल करते हैं टुवर्ड्स इंडिया, तो इस वजह से इसके डायरेक्शन की वजह से इसे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस बोला जाता है। तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल स्टॉर्म है जो मेडिटेरेनियन ओकर होता है और ये विंटर के सीजन में मोस्टली नॉर्थ इंडिया के नॉर्थ पार्ट में रेन कॉज करता है और बांग्लादेश और साउथ ईस्टर्न नेपाल में भी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस कारण रेनफॉल देखा जाता है। अब इसका फायदा क्या होता है? देखिए, जो विंटर सीजन होता है उस वक्त हमें हमारे पास रबी की क्रॉप्स होती है, तो ऐसे केसेस में जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और रेनफॉल होती है तो वो हमारे रबी क्रॉप्स के लिए अच्छा होता है। बट जब हेल स्टॉर्म देखा जाता है या फिर ओले गिरते हैं तो उससे हमारे फसलों को नुकसान भी हो सकता है। तो ये इसका इम्पैक्ट हो गया। तो UPSC आपसे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के बारे में पूछ सकती है, तो वो हमें पता होना चाहिए। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज स्टिकी इन्फ्लेशन को लेकर है। तो ये economy का कॉन्सेप्ट है और UPSC जनरली जो ट्रेंड होता है, जो कोई इकोनॉमिक टर्म्स जो न्यूज़ में रहता है उस पर क्वेश्चन पूछ लेती है। तो स्टिकी इन्फ्लेशन भी लगातार न्यूज़ में है। अब ये न्यूज़ में क्यों है? दरअसल इंडिया का जो इन्फ्लेशन रेट है वो पाँच सालों से लगातार फोर परसेंट के लेवल से ऊपर जा रहा है। तो हमारा जो इन्फ्लेशन टारगेट कितना है आरबीआई का? फोर परसेंट, मतलब दो परसेंट या तो कम हो सकता है या दो परसेंट ज़्यादा होता है, मतलब मोस्टली इसे चार परसेंट रखना होता है। और ये जिम्मा होता है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का, एमपीसी का। पर यहाँ पर UPSC आपसे बेसिकली ये पूछ सकती है कि स्टिकी इन्फ्लेशन है क्या। देखिए, स्टिकी इन्फ्लेशन वो होता है जब जो इन्फ्लेशन का लेवल होता है, जो प्राइस रेंज होती है वो फ्रिक्वेंटली चेंज नहीं होती है, चाहे सप्लाई डिमांड में कोई चेंजेस आए बट वो अपने इन्फ्लेशन लेवल को लगातार मेंटेन रखती है। इससे जो इन्फ्लेशन होता है हमारी economy में वो परसिस्टेंट देखा जाता है। जैसे कि 2019-20 में 4.8 परसेंट, दो हज़ार बीस इक्कीस में 6.2 परसेंट, दो हज़ार इक्कीस बाईस में 5.5 परसेंट, दो हज़ार बाईस तेईस में 6.9 परसेंट और दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए भी 5.1 परसेंट का एस्टिमेट दिया गया है। तो मतलब जो ऐसा इन्फ्लेशन जो हमारी economy में मेंटेन रहे, परसिस्टेंट रहे, वो कम ना हो। भले सपोज करो पेट्रोल डीजल की जो प्राइस है, अब आपने देखा कि क्रूड ऑयल की प्राइस बढ़ गई तो इसकी भी प्राइस बढ़ जाएगी, तो इससे एक इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा। बट होगा क्या, अगर क्रूड ऑयल की प्राइस थोड़ी कम भी होती है बट फिर भी अगर वो पेट्रोल डीजल की प्राइस अगर बढ़ी हुई रहे थोड़ी तो समय तक, वो जल्दी चेंज ना हो, तो ऐसे इन्फ्लेशन को स्टिकी इन्फ्लेशन बोला जाता है। अब इसका कॉज क्या है, कारण क्या है? एक तो higher food and fuel price, लगातार इनकी जो प्राइस है वो बढ़ी हुई है। दूसरा जो इन्फ्लेशन देखा गया उसमें जो फर्म्स होती है, कंपनी होती हैं, उन्होंने इनपुट कॉस्ट को कंज्यूमर को ट्रांसफर कर दिया है। उसके अलावा कोविड पेंडेमिक का जो रिकवरी जोन था वो भी चालू है और रशिया यूक्रेन वॉर खत्म अभी हो नहीं रहा है। तो इससे कंज्यूमर को इम्पैक्ट क्या होगा, एक तो उनके जो परचेसिंग पावर है वो खत्म हो जाएगी। बिजनेस को इम्पैक्ट क्या होगा कि उन्हें इस इन्फ्लेशन को कम करने के लिए लगातार अपने जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो बढ़ाने होंगे। अब जितने इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जाएंगे तो जो कंपनीज होंगी वो उनके लिए जो लोन होगा वो और महंगा हो जाएगा, फिर वो इसका जो प्रेशर होगा वो कंज्यूमर पर आएगा, इससे जॉब क्रिएशन भी कम होगी। ये जो स्टिकी इन्फ्लेशन है वो इंडिया, यूएस और यूरोजोन के जो कंट्रीज है वहाँ पर लगातार देखा जा रहा है। लगातार वहाँ पर जो इन्फ्लेशन है वो लगातार बढ़ते ही जा रहा है, कम नहीं हो रहा है, तो इसे ही स्टिकी इन्फ्लेशन बोला जाता है। अब चलते हैं आगे।
तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही है। इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे ही और currentaffairs के वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही है। Thank you, thank you very much.